कि नुश्कार दोस्तों स्वाग्या था एक नए ब्लोग में दोस्तों जैसा कि आपको कल हमने बताया था गाड़ी लोडिंग में जाना है तो मैं रात को तकरीबन बारा बजे का टाइम ऐसा फिक्स करके सोचा था चलेंगे बारा बजे के आए कि मेरी आख खुली फिर मुझे नीदा रहे थी फिर सो गया फिर में रात को डेड़ बजे चाय पिया इसके बाद में वहां से निकला मैं यहां पांच बजे पहुंचा रहा हमारा हम से आ रहा था बारिस भी बहुत हो रही थी और वो सिंगल रास आपकेजिंगंग होगयरा कर रहे हैं अभी आपको दिखाएंगे घर समान लोडिंग कैसे होता है विजलब की जैसे कि यहां से इस कालोनी से कि यहां जो रहते थे यहां सहले सरकारी कर्मिचारी थे कोई अभी वो सिफ्ट हो गए है दिल्ली में अभी दिल्ली सिफ्ट हो गए है तो क्या है कि वो ट्रांसपोर्ट हो गएरा होता है ना पैकरशिंग का और यह घर समान हो गएरा वाला तो अभी आपको दिखाएंगे किस तरह ट्रांसपोर्ट के ही आदमी होते हैं वो सामाना के पैक करा देना है वो खुद पैकेजिंग करेंगे खुद ले जाके सिफ्ट करेंगे आपका एड्रेस पे आपका सामान खोल के साफ सफाई से लगाएंगे तो ऐसा ही सिस्टम है और दोस्तों अभी तक देखो बच गया है 11 में चाय भी नहीं पिया क्योंकि कुछ अच ऐसा था दिक्कत गाड़ी अब तक खड़ी थी दूसरे के सामने और सोच रहा था यार गाड़ी छोड़के हटूंग अगर क्या पता गाड़ी ने में न पाए मेरे खुद भी या जानते ही हूँ आजकल के लोगों का कुछ बरूसा ने टायर वायर कहावन निकाल दे पर अब भी नीद में चलिए दोस्तों चलते हैं दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे रोड़ गीला दिखाए दे रहा है और हलकी हलकी अभी भी बारिस हो रही हम पहुंचने वाले हैं अब रेस्टोरेंड के स्पास दोस्तों यह है इडली हमने इडली आडर किया था और खा रहे हैं दोस्तों इडली अब हो गया दोस्तों नास्ता भी और चाय भी पी लिए आप लोग देख सकते हैं रेस्टोरेंट को क्या का सामान रखा है क्योंकि पूरी तरह दोस्तों दिखाने नहीं देते वीडियो ना कोई-कोई होता है उसको बुरा लगता है अब कौन पूछे किस से इसलिए मैं ऐसे बना लेता हूं वीडियो फिर निकल पड़ा हूं दोस्तों आ रहा हूं गाड़ी की तरफ बारिस हलकी हलकी हो ही रही है और मैं लमसम थोड़ा बहुत भीग भी गया हूं अभी इदर ही कालोनी में एक है पान की दुकान दिख रहा आपको द हूं लोस्तों मैं नास्तों अगेरा करके आग गया इडली खाय और चाय प्रिया इसके बाद पान खाया लेकिन यार मजा नहीं आया क्यूम नहीं आया कि आप समझे लों लमसम डेड़ किलो मीटर में गया अवाया आने जाने निव तीन-साड़ी में गया अगया के जितना तो हम माग चुके हैं गाड़ी के पीछे और आप लोग देख पा रहे होंगे किस तरह यह लोग सामान लोडिंग करते हैं और वो सामने जो घर दिख रहा है उसी में से ला रहे हैं देखो दोस्तों कितना कमाल की यह लोग पैकेजिंग करते हैं यही इसी सब चीज का पैसा त लेते हैं यार यह है इनकी कार और यह देखो इस तरह लाके लोडिंग करते हैं कंपणी इसी सब बात कर पैसा लेती है वह यह सब दोस्तों कंपणी के प्रस्नल वरकर होते हैं और आएंगे आपका माल उठाके पैकेजिंग करके से तरीके से गाड़ी में भरके कागज औग गाड़ी को रवाना कर देंगे इसके बाद में उधर भी दूसरा आदमीन का आएगा उतारेगा खोलेगा सही धंग से ओघर में सेफ तरीके से लगा देगा यह लोग भीग चुके हैं क्यूंकि बारिसोरी ने अलकिल की और मैं भी खड़ा हूं भीग ही चुका हूं आप ल चार बज चुके हैं और गाड़ी तो भर गई काफी देर पहले हमारी लेकिन क्या है कि बारिस इतना हो रहा है यार मेरे को लगा है भूख और मैं सोच रहा हूं कुछ खाने के लिए जाके खाके आओं लेकिन यार बारिस के चलते मैं जा नहीं पा रहा हूं और अभी गया यार थोड़ा दूर जाना पड़ता है भीग गया था देखो ना कपड़ा निकाल के रखाओं सोखने के लिए इसके बाद में भूख भी लगया बहुत जोर का और यार मुझे हो गया जुकाम जुकाम इसली हो गया गाड़ी चलाओ इसके बाद जब भी नीचे उतरो मानलो कोई काम से उतरना तो पड़ेगा एक दो घंटे में तब ही भीग जाओ वो ठंडा गरम ठंडा गरम हो गया जुकाम आप लोग देख सकते हैं क्या हालत हो रही एक दम हालत खराब है चलिए रोस्तों चलते हैं कुछ खा के आते हैं जाना भी पढ़ता है यार बहुत दूर मेरे को लंचाम टेर किलोमीटर के आसपास तब तो कुछ मिलेगा लेगिन क्या है कि जाना तो पड़ेगा ही भूखना लगती तो मैं जाता ही नहीं चलिए दोस्तों चलते हैं बारिस हल्की हल्की हो रही है आप लोग देख सकते हैं अभी बारिस हल्की हल्की हो रही है दोस्तों बिस्किट चिप्स और छोटा पानी का पुप है ये यहीं पे कालोनी में पान का एक सौप हैं वहीं से यहीं सब खाके अब पान खाते पिर चलता दोस्तों वापस आ रहा हूं गाड़ी के तरफ खाने गया नहीं दूर था इसके लिए आ रहा हूं गाड़ी के तरफ खाने के लिए जाना पड़ेगा दूर और टाइम भी निकल गया शाड़े चार बज़ गया था बारिस भी हो रही है तो अभी आपने जो देखा एक विस्किट खाया और एक चिफ्स पानी पिया एक छोटा बाटल और पान खा के चलाया आप साम को खाएंगे इस अठा निकलने के बाद ही क्यूंकि यार तबियत है खराब जाते दूर जा नहीं सकता दोस्तों रात को गाड़ी 11 बजे में भरके निकला और 20 किलो मीटर दूर आके पेट्रोल पंपह यहीं रुख गया था डीजल लेना था तबियत भी खराब थी इधर ही सो गया अब सुबा हो गई डीजल लेते हैं चाय पानी पीते फिर आगे निकलते हैं और दोस्तों इस ब्लोग को यहीं समाप्त करेंगे मिलते हैं अगले नए ब्लोग में जय हैं